हाई दोस्तों आप सभी के वाए एक बार फिर से आरके एजुकेशन यूट्यूब चैनल पर स्वागत हैं मैं राजस्कुएशरमा आज आपके लिए नैरेशन पर आखरी वीडियो लेकर के आया हूँ एक्जाम के पॉइंट आप व्यू से है जो हमारा यूपी बोर्ड एक्जाम बहुत नजदी के उसके पॉइंट आप व्यू से में आखरी वीडियो लेकर के आया हूँ आज हम देखें कुछ इंपोर्टेंट डाट स्पीच उसको हम कैसे in that speech में change करेंगे ठीक दोस्तों मेरे पास तीन that speech है उसको हम कैसे in that speech में change करेंगे चली देखते हैं देखी दोस्तों यहाँ पर पहला हमारा dad speech है यही father said to his sons father ने अपने बच्चों से कहा where are you going तुम लोग कहा जा रहे हो when will you come back तुम लोग आपस कब आओगे तो father ने क्या क्या question किया तुझा क्या where you बनलेगा sons के अमसार तो यहीं का where they were going ठीक ना एक और question किया है तो उसको भी क्या बत कंजंग्शन बना देंगे when will you had when they will का हो जाएगा would ठीक ना come back तुझतों यह ऐसे जाएगा और full stop हो जाएगा अगला देखते हैं the landlord said to the former landlord ने former से कहा कि go away चले जाओ and do not stand at the door दरवाजे पर खड़े मत हो तो landlord ने former को order कर दिया और जो order कर दिया हो जाएगा the land lord ordered इसको order कर दिया the former को क्या order किया वो अवेद हो जाएगा to go away and and हटा देगे इसको not to stand at the door ठीक दोस्तों न अब हम देखेंगे एक और हमेरे पास यहां पर dialogue है डायलाग दो लोग बीच चल रहा है रोहन और सीता बीच में तो रोहन ने सीता से कहा will you go to school today क्या तुम आज स्कूल जाओगी सीता ने कहा no फिर रोहन ने कहा क्यों फिर सीता ने कहा क्यों कि I am not feeling well मैं अच्छा नहीं मखसूद कर रही हूं तो यहां पर जब ऐसे dialogue आए तो उसको हम कैसे change करेंगे वह देख लेते हैं तो क्या है पहला रोहन आस्क्ड किस से आस्क्ड किया सीता ठीक ना अब यहां पर यहां पर डाइट कोईशन है तो हम इफ लग आएंगे इफ यू बदलेगा सी के अनुसार सी उठ हो जाएगा गो टू स्कूल टूडे है तो दैट डेए फुलिश्टाफ हो जाएगा फिर सीता ने उक्तर दिया सीता रिपलाइड ठीक ना किसे रिपलाइड दिया तो आप इसको रिपलाइड दैट कर लो दैट सी उड्ड नौट ठीक ना आप ऐसा कर लो या आप चाहो तो इसको ऐसे कलोर सीता replied इसको हटा करके आप इसको ऐसे भी कर सकते हो और सीता replied in-2 ठीक धोस्तों ना आप चाहत इसको ऐसे भी कर सकते हो सीता Ergebnis ठीक ना फिर से रोहन ने question किया तो लिख़ोगे आप रोहन Asked Again रोहन ने दुबारा पूछा ना हम आगेन कर देंगे रोहन आश्ट अगेन यहाँ रहो इसको ऐसे कर लो आप थाच्छा और क्लियर हो जाएगा रोहन अगेन आश्ट आगेन आश्ट क्या दो अगेन पूछा Why ठीक ना वाई वह मैंने क्यों क्यों स्कूल नहीं जाओगी वाई सी वोड नौट गो टू स्कूल देट डे उस दे वह स्कूल क्यों नहीं जाएगी फुली स्टॉप दोस्तों मैं था वीडियो सही कर दूँ साद नीचे दिखाई नहीं देगा खेकी दोस्तों सही हो गया तो फिर सीटा ने दोबारा रिपलेड किया यां लिखेंगा हम सीटा अगेल रिपलाइड शीता ने दोबारा रिपलेड किया क्या हिपलेड किया कि बिकाज आइम नाट फिलिएउ इल मैं स्कूल नहीं जा पाऊंगी आप लिखना पड़ेगा क्योंकि मैं अच्छा नहीं मासूस कर रही हूं सिता रिप्लाइड अगे रिप्लाइड देट सी उड़ नॉट गो टू स्कूल ठेला उस्कूल नहीं जा पायागी विकोज क्योंकि अब आप लिखोगे कि I am not feeling well थो जाएगा सी वाज नॉट फिलिंग वेल ठीक दोस्तों ना उसको दुबारा समझे ले हम रोहन ने सिता से कहा कि तुम विल यू गो टो इसकूल टुड़े क्या तुम आज इसकूल चलोगी सिता ने कहा नो रोहन ने कहा क्यों सिता ने कहा क्यों कि मैं अच्छा मरसूस नहीं कर रही हूं तो यहाँ देखिए रोहन आज सिता रोहन ने सिता से कुछा तो विल यू गो टो इसकूल टुड़े तो जाएगा इप सी उड़ गो टो इसकूल देट तो देट सिता रिप्लाइड रोहन दोआरा पूछा तो रोहन आगेड आस्ट वाइड आज सी उड़ नाट गो टो इसकूल देट तो सिता ने भी तो अगें रिप्लाइड किया फिर से रिप्लाइड किया तो लिखेंगे लिखेंगे हम सीता अगें रिप्लाइड देट शी उड़ नाट बो टो इसकूल इसकूल नहीं जाएगी ठीड़ विकॉज सी वाज नाट फेली वेल क्योंकि अच्छा मासूस नहीं करें थी हां पर दैट डे छूट रहा था यहां पर मैं दैट डे एड कर दे रहा हूं कि अच्छा मासूस नहीं करें दोस्तों यह हमारा इजांग के पॉइंट अभिव से आखरी वीडियो था मैं आपके लिए हमेशा वीडियो लाता रहूंगा हर एक ने टॉपिक पर है ने चीज जो चेंजर होते रहते हैं या पैटर्न होते रहते हैं इस्पेसली सेकेंड प हर संबब प्रयास करने के तैयार हुँ है तो अगर मेरा वीडियो आपको पुर्षंद आ रहा है तो आप इसे लाइक जरूर करें शेर भी करें और अब तक सब्सक्राइब नहीं किए मेरे चैनल को तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तब तक धन्य बात मिलेंगे अ continuous देख्टे रहिए